वो अपमान का घूंट पी करके राष्ट्रीय जनता दल के पिछलग्गू बने रहेंगे या इंडिपेंडेंट आजाद होकर के मजबूती के साथ आगे लड़ेंगे।
नमस्कार, Bihar InShots देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अनिकेत कुमार। बिहार में उपचुनाव की घोषणा होते ही जो राजनीतिक गर्माहट है वो काफ़ी ज़्यादा तेज़ हो गई है। सभी दलों में खलबली मच गई है। जहां एक तरफ एनडीए ने अपने उम्मीदवार सर्वसम्मति से घोषित किए, वहीं दूसरी तरफ महागठबंधन में अब खेला हो रहा है। महागठबंधन में जो पेंच है वो पूरी तरीके से फंस गया है। जहां कांग्रेस कुशेश्वर स्थान पर लगातार दावा कर रही थी कि कुशेश्वर स्थान हमारा सीट है, हम वहां से चुनाव लड़ेंगे, वहीं राजद ने कांग्रेस को स्ट्राइक रेट का हवाला देते हुए अपने दोनों प्रत्याशियों को उतार दिया है। बिना कांग्रेस की सहमति से प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने, राजद के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने ये घोषणा कर दी थी, अपने दोनों ही सीटों पर राजद को उतार दिया था, जिसके बाद कांग्रेस भी अब बगावत के मोड़ पर है। ऐसे में हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के प्रवक्ता danish rizwan ने कहा है कि कांग्रेस को अगर अपना अस्तित्व बचाना है तो महागठबंधन से उन्हें बाहर निकलना होगा, यानी कि राजद का जो दामन है उसे छोड़ना पड़ेगा। तमाम बातें कह रहे हैं danish rizwan, वो कह रहे हैं कि हम भी जब महागठबंधन में हुआ करते थे तब भी कांग्रेस को राजद दबाने का काम करती थी। एक बार सुनिए हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के प्रवक्ता danish rizwan क्या कुछ कह रहे हैं, जरा सुनिए।
देखिए, आजकल कांग्रेस को अपमानित करने का एक ट्रेंड चला है और ये कोई नया मामला नहीं है। इससे पहले भी महागठबंधन में हम लोग खुद थे, हम लोगों ने देखा है कि किस तरीके से राष्ट्रीय जनता दल के नेता अपने सहयोगी दलों को अपमानित करते हैं। अब कांग्रेस को तो उसकी औकात बता दी गई है, उनको बता दिया गया है कि हम जो चाहेंगे वो करेंगे, जिनको गठबंधन में रहना है रहें, जिनको जाना है जाए। लेकिन अब निर्णय कांग्रेस पार्टी को लेना है कि वो अपमान का घूंट पी करके राष्ट्रीय जनता दल के पिछलग्गू बने रहेंगे या इंडिपेंडेंट आजाद होकर के मजबूती के साथ आगे लड़ेंगे। जो तेजस्वी यादव जी अपने भाई के नहीं हैं, वो अन्य पार्टियों के कैसे हो सकते हैं? देखिए, राष्ट्रीय जनता दल ने यह बता दिया है कि जब वो सहयोगियों के साथ इस तरह का दुर्व्यवहार कर सकते हैं तो सत्ता में बैठेंगे तो बिहार की जनता के साथ क्या करेंगे। इसलिए अब निर्णय कांग्रेस पार्टी को लेना है। बिहार की जनता ने तो निर्णय ले लिया कि इनको सत्ता से बाहर कर दिया है, लेकिन अब वर्तमान राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में कांग्रेस पार्टी को निर्णय लेना है कि वो अपमानित होकर के महागठबंधन में रहेंगे या स्वतंत्रता के साथ चुनाव में उतरेंगे।
तो आपने हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के प्रवक्ता danish rizwan को सुना, जो साफ तौर पर कहते दिख रहे हैं कि कांग्रेस को अब राजद से अलग होना होगा, तभी वो अपना अस्तित्व बचा सकती है। अगर उन्हें पिछलग्गू बनना है तो राजद का साथ तमाम बातें कर रहे थे। अब देखना है कि उपचुनाव में क्या होता है, क्योंकि अब खेला जो है पूरी तरीके से होने वाला है, क्योंकि जहां एक तरफ राजद ने महागठबंधन की तरफ से अपने ही दोनों प्रत्याशियों को उतार दिया, वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस और पप्पू यादव की पार्टी यानी कि जन अधिकार पार्टी के गठबंधन के भी लगातार जो बात है वो सामने आ रहा है। क्या पप्पू यादव चुनाव में उतरेंगे, क्या कांग्रेस उनको अपना उम्मीदवार बनाएगी? लगातार जाप पार्टी की तरफ से भी ये जो बातें हैं वो कही जा रही है कि कांग्रेस को हम आमंत्रण देते हैं, खुला समर्थन देते हैं कि वो हमारे साथ आएँ, राजद को छोड़े। तो तमाम जो पार्टियां हैं, सत्ता पक्ष हो या विपक्ष हो, अब कांग्रेस को नसीहत देने लगी हैं राजद से हटने के लिए। तमाम बातें कह रहे थे danish rizwan भी हमारे साथ बने, हम तमाम अपडेट आपको देते रहेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, फेसबुक पेज को लाइक कर इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।